एक बिजनेसमेन को काफी लॉस उठाना पड़ा तो उसने उधार पैसे लिए ब्याज पर और जिससे पैसे लिए थे उसको दे नहीं पा रहा था लोटा नहीं पा रहा था और पैसे मांगने वाला एक दिन भी रूक नहीं रहा था पैसे मागने वाला आदमी बोड़ा था और उसे बिजनेसमेन की बेटी हासिल करनी थी शादी करनी थी इसलिए बोड़े आदमी ने कहा कि मैं सारा कर्ज माफ कर दूगा अगर तुम अपनी बेटी की शादी मुझसे करवा दो बिजनसमेन ने मना कर दिया तो बुड़े आदमी ने एक और आफर रखा कि एक काम करते हैं गेम खेलते हैं जिसमें एक छोटी सी पोटली में दो पत्थर डालूगा एक वाइट होगा और ब्लैक होगा बाप और बेटी दोनों agree होगे, पूरे गाउवालों के इकटा करा, मुख्या भी वहाँ पे देख रहा था, जमीन से दो पत्थर उटा करके बुड़े आदमी ने पोटली में डाले और लड़की ने देख लिया कि उस बुड़े आदमी ने दोनों ही पत्थर ब्लैक डाले है और ब्लैक पत्थर का मतलब हुआ कि करज माफ लेकिन शादी करनी पड़ेगी, अगर लड़की गेम केलने से मना कर दे तो शादी तो बच जाएगी, लेकिन बाप का करज माफ नहीं होगा, और अगर दोनों ही पत्थर निकालके उस बुड़े इंसान की बेज़ती कर दे, तो वो आदमी कभी ने कभी बदला जरूर लेगा, इसलिए लाश्ट उप्षन था, कोई एक पत्थर निकालो जो की ब्लैक ही निकलेगा, और करज माफ के साथ में उसको शादी करनी पड़ेगी, लड़की ने चाला की से गेम खेला, उसने एक पत्थर निकाला, और एक्ट पत्थर निकाला तो वो ब्लैक निकला, यानि कि नेचे गिरावा पत्थर वाइट था, और ये पुरा गाव देख रहा था, मुखिया भी देख रहा था, कि अब कर्ज माफ हो चुका है, और शादी भी नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि पत्थर जो उठाके निचे गिरा ज इतकलती से वो वाइट था, इसे कहते है टफ सिच्वेशन में चाला की से दिमाग चलाना, इसी तरह से छोटी-छोटी कहानियों के माधियम से मैं आपको ऐसे ऐसे बड़े-बड़े लेसंस देने वाला हूँ, जो आपके जिन्दगी भर काम आने वाले है, तो बीना एक सेक इतने काफी है ना बिजनसमें, तो बाकी की टाइम करते क्या हो, मचवारा, फिशिंग करके घर जाता हो, वाइफ, बच्चो और दोस्तों के साथ में टाइम स्पेंड करता हो, शराप पिता हो, मज़े करता हो, गीटार बजाता हो, नाज गाना चलता है, पार्टी होती है, जदा फिशिंग करके पैसे कमाओ, सेविंग करो, और उसे बोट खरीद लो, जिससे और जदा फिश पकड़ पाओगे कम वक्त में, और इस तरह से एक और बोट ले लो, और इस तरह से तुम अपनी टीम बना लो, अपना काम दूसरों को भी सिखा लो, वो आपके लिए काम करेगे, कमपनी सेट अप कर लो, एक प्रोडक्शन प्लांट बना दो, फिश की पैकिंग और डिस्टिबिशन कंटूर कर सकोगे, और एक सीटी के अलावा दूसरी सीटी में भी अपनी ब्रांचेस खोलतो, मचवारा शान तरह और बोला, उसके बाद बिजनसमेन, अरे उसक अला कि उसने अपना बिजनस छोड़ दिया, और फिशर्मेन के साथ में रहना शुरू कर दिया, आप कुछ भी कर रहे हो, आप पता करो कि उसके बात क्या, वो क्यों पाना है, वो क्यों करना है, अगली स्टोरी, एक बार एक लड़का अमीर बनना चाता था, और वो ले लो अपनी हर चीज को सोने में बदल देने वाली कंकड, वो काम पे लगया, रोज एक एक कंकड हाथ में लेता, दो तीन सेकेंड गरम है यानि ये चेक करता और उसको समुदर में फैक देता, ताकि वो बाकी कंकड में ना मिल जाए, एक महीना करा, रोज गंटों गंटो हाथ में लग गई, हाथ में आते ही क्योंकि उसके जल्ली से बिना परके फैकनी की आदत बन चुकी थी, तो उसने उस गरम कंकड को भी समुदर में फैक दिया, और फैक दे ही उसने जोड से अपने सर पर मार कर चिला कर पच्छतावा करा, कि मैंने ये क्या कर दिया, हर जिहान से परको, यानि कि हर दिन को important समझो, कोई एक दिन, कोई एक कंकड आपकी जिन्दगी को सोने में बदल सकता है, अगली कहानी, एक बाप अपने बेटे के साथ में रेस्टोरेंट में खाना खाने जाता है, और नोटिस करता है कि रेस्टोरेंट की हालत काफी खराब ह गंदगी है, टेबल टूटी भी है, खाना भी टेश्टी नहीं था, बेटा पिता से कहता है कि हम कितने गरीब हैं और कितनी मैनत करते हैं, इनके पास ही होटेल है, चाहे तो कितना बड़ा कर सकते हैं, लेकिन ये कर नहीं रहे हैं, तो ये रेस्टोरेंट पे मैनत क्यों नह खाना खाकर बिल पे करते वक्त ओनर से ला परवाई का कारण पुचा तो बोला इस रेश्टोरेंट में इतनी कमाई नहीं है लोग आते ही नहीं है इसलिए हम इस पे ध्यान देते नहीं है ना इन्वेस्ट करते है हमारी कमाई एक ट्रक चलती है उससे हो जाती है लड़के के रेश्टोरेंट के अनर से बात करी कि इतना सब कुछ कैसे हूआ तो उसने बोला कि मेरी कमाई एक ट्रक चलती थी उससे होती थी और मैं रेश्टोरेंट पर बिल्कुल ध्यान देता ही नहीं था लेकिन पता नहीं किस कारण से वो ट्रक खराब हो गी और उसे कोई ठिक करी इसलिए पैसे कमानी के लिए मजबूरन मैंने रेश्टरेंट पर ध्यान दिया और पता चला कि होटेल मैनेजमेंट और बिजनस करना मेरे अंदर था, मेरी अंदर की आवास थी, मैंने पूरे रेश्टरेंट का रंग गूरू बदल गया, कुक बदल दिये, वेटर्स बदल द ये पास हो गया, डॉक्टर बनने तक सेटिंग चलाई, सर्टिफिकेट पालिया, डॉक्टर बन गया, होस्पिटल खोल दिया, उसके पास में एक्षिडेंट का केस आया, जो कि सिरियस था, ऑपरेशन उससे मैनेज हो नी पाया, क्योंकि उसने त्यारी कर ही नी थी, उसकी ह इता ही वो उन लोगों में से एक इंसान थे, जिसने रिश्वत ली थी, फादर को कर्मा मिला, तो डॉक्टर को शॉर्टकट लेने का नतीज़ा मिला, डॉन्ट टेक शॉर्टकट, एक दिन काम्या भी संभाल निपाओगे, त्यारी करो, next story, एक इंसान बुद्ध से अपनी यहां जा रहे हो, बोला कि बुद्ध के पास जा रहा हो, तो बोला कि यहार मैं काफी टाइम से ड्रैगन बना चारह हो, बं नी पा रहा हो, तो मेरा भी पुछ क्या आना, finally बुद्ध से मिला तो वो बोले, कि आप किवल तीन ही सवाल कर सकते हो, उसने सुचा कि मेरी वैसे का कि तुम अपना कवत छोड़ दो ड्रैगन बन जाओगे उसने जैसे ही कवत छोड़ा ड्रैगन बन गया और बहुत सारे मोती गिरे जो मोती उस इंसान ने रख लिये आगे जाकर जादोगर से मिला और कहा कि तुम ये छड़ी छोड़ दो तो तुम स्वर्क चले जाओगे छड़ी छोड़ दी और वो छड़ी उस इंसान ने रख ली और वो स्वर्क चला गया उसकी बाद में आखिर में वो लड़की से मिला तो लड़की ने आगी सही बोल दिया कि तुम वही अदमी हो ना जो पहले आये थे लड़की बोल पड़ी मतलब वो इंसान उस लड़की का लाइफ पार्टनर बन गया सबने कुछ न कुछ खोया और कुछ पाया लेकिन सबसे ज़्यादा उस इंसान ने पाया जिसने अपने लिए एक भी सवाल नि करा वो इतना दूर चाने के बाद भी अपना एक भी सवाल नि करा उन तीनों के लिए सवाल करा जिसे मिले मोती, जादू की छड़ी और लाइफ पार्टनर जितना बड़ा त्याग उतनी बड़ी सक्सेस अगली कहानी मुझे इश्वर बचा लेगे अब पानी इतना बढ़ चुका था कि सादू को पीड की उपर चना पड़ गया वाप हेलिकॉप्टर जा रहे थे काफी सारे एक आखरी हेलिकॉप्टर के नजर पड़ी सादू पर और रसी फैकर का कि रसी को पकड़ लो या आखरी हेलिकॉप्टर है आप डुप जाओगे तो सादू ने का कि आप चले जाओ मुझे इश्वर बचा ही लेगे और इस तरह से सादू की डुपने से मौत हुजाती है मरने के बाद में वो इश्वर से कहता है कि मुझे आपने बचाया क्यों नी मैंने जिन्दगी बड़ आपके लिए तपस्या करी और आपने मुझे बचाया नी इश्वर ने का कि मुर्ख इंसान में तीन बारी आये था तीनो बार मैं ही तो था एक बार पैदल एक बार नाव के साथ और एक बार हेलिकॉप्टर के साथ जब मॉके होते हैं तब हम पता नहीं किसका इंतिजार कर रहे होते है और हम एक्शन नी लेते हैं और उसके बाद में जब वक्त निकल जाता है हम पच्चतवा करते हैं अगली स्टोरी कुछ बंदरों को एक पिंजरे में डाल कर पिंजरे में केले लटका दिये गए अब जैसे ही कोई बंदर केले खानी के लिए पास में जाता तो उपट से ठंडा पानी गिरा दिया जाता पानी गिरने की वज़े से सारे बंदर गिले हो जाते अब क्योंकि कोई भी बंदर कैले के पास जाता तो ठंडा पानी गिरा दिया जाता तो उन्होंने नियम बना लिया कि कोई भी बंदर अगर कैले के पास में गया तो उसकी धुलाई होगी कुछ दिन बाद एक पुराने बंदर को निकाल करके एक नया बंदर को उस पेंजरे में डाल दिया नया बंदर ने कहले देखे पास जाने लगा उसको पता ही नहीं क्या होगा कहले के पास जाते ही बंदरों ने उसकी धुराई कर दी नया बंदर समझ नहीं पाया कि मेरी दुलाई ओकी रुई है फिर से एक और पुराना बंदर निकाल करके एक नया बंदर उसमें डाल दिया गया अब जैसे ही वो नया बंदर फिर से केले देखता है पास जाता है उसकी भी दुलाई होती है लेकिन इस बार ही इस दुलाई में पिछला वाला नया बंदर भी सामिल था जिसको पता ही नहीं है कि दुलाई करनी क्यों है ऐसे करते करते सारे पुराने बंदर जिनको पानी वाली बात पता है उनको निकाल करके नहीं बंदर डाल दिये जिनको पता ही नहीं है कि दुलाई करनी क्यों है और इस तरह से सब एक दूसरे की दुलाई कर रहे थे किसी को नहीं पता कि दुलाई क्यों कर रहे है हम सब अपने सपनों को इसी तरह पीटते है क्यों पीट रहे है किसी को नहीं पता बस सिखाया गया है कुछ system मना भी गया क्यों है पता ही नहीं है हो सकता है किसी के उपर ठंडा पानी गिरा होगा यानि कि वो fail हुआ होगा जिसकी वज़ा से उसने कोई नियम मना लिया अब लेकिन दिक्रत यह है कि आपके उपर ठंडा पानी नहीं गिरने वाला है लेकिन कहानी यहां से शुरू होती है जब पानी गरम होते होते एक लिमीट से जादा गरम हो जाता है तब वो अपने आपको एड़ेस्ट नहीं कर पाता है और वो बाहर आने पाता है क्योंकि उसके कूदने की एंणरजी खतम हो चुकी है वो घहल हो चुका है बहुत ज़्यादा गरम हो जाने की वज़ा से उसने अपने सारी एनरजी शुरू में ही अपने आपको एड़स्ट करने में दे दी वो चाहता तो एक छलांग से उसी टाइम बार आ सकता था और आखिरी में वो मर जाता है मैंडनेक की मौत किससे हुई? करम पानी से नहीं हुई, मौत हुई, राइट टाइम पर जंप ना लेनी की वज़ा से अच्छे वक्त का इंतिजार मत करो, बस कूद जाओ, उसके बात में सही करतो सब सही करने का सोच कर मत कुदो, क्योंकि कभी नी कुद पाओगे और कहते हैं कि सबसे अच्छा कूदने का वक्त तब होता है, जब आप त्यार नी होती हो, क्योंकि कूदने के बाद त्यारी होती है अगली स्टोरी, एक औरत को अपनी सांस पे बहुत गुस्सा आता था, वो गई ऐसे इंसान की पास जो जहर दे सके उसने का कि मैं जहर देता हूँ, पर इसको थोड़ा-थोड़ा करके खिलाना है, और दो महीने बाद मौत हो जाएगी आपके सांस की पर दो महीने तक अपने सांस से अच्छे से बात करनी होगी, ध्यान रखना होगा ताकि तुमारे पती को एक परसेंट भी शक ना हो दो महीने तक उसने थोड़ा-थोड़ा रोज जहर दिया, बहुत महबत से रहती, उसका मन करता कि एक ही दिन में सारा जहर दे दे, लेकिन ऐसा करने से उसके पती को शक हो जाएगा, इसलिए उसने पहले बनाई दो महीने रोज थोड़ थोड़ा जहर दिया, अपने सास के साथ में अच्छे से रही, दो महीने होने ही वाले थे, वो जहर दिने वाले के पास में गई और बोली कि कुछ ऐसा कर दो कि उनकी मौत ना हो, क्योंकि अब मुझे उनसे प्यार हो गया है, मुझे उनमें कोई कमी न नजर आती है, दोस्तों हर इंसान अच्छा लगने लग जाता है, जब उनसे बनाने की कोशिश करता है, अगली स्टोरी, एक शूस के बिजनस ओनर ने दो लोगों को फ्रेशर पर लगाया, और काम दिया, कि जो इस काम को करेगा, उसकी नौकरी रहेगी, बाकी दूसरा फा सकते हैं, और दूसरे वाले ने mail करा, कि सर, यहाँ पे तो लोग जूते पहनते नहीं है, यह तो opportunity है, इसका मतलब यह कि हम करोडों में कमाने वाले है, क्योंकि यहाँ किसी ने अब तक शूस पहने श्टार्ट करे यह नहीं है, यानि कि सब को सूच खरेदने की जरूत है, positive side देखने वाले की job लग गई, और दूसरा जो कहता था कि यहाँ पे shoes नहीं बेच सकते हैं, उसको fire कर दिया, कोई भी कमी होती है, उसको अपने फायदे में इस्तमाल करो, वहाँ पर पर परेशान मत हो, अगली story, एक उंट का बचा अपनी मा से कहता है कि हमारी कमर पर यह क सोचने के लिए, उंट का बचा बहुत टाइम तक सोचने के बाद में बोलता है, हम अगर रेगिस्तान के लिए बने है, हमारी ताकत ही रेगिस्तान में रहने के लिए है, तो हम यह zoo में क्या कर रहा है, हर इंसान की अपनी शक्ती होती है, और उसका मैदान होता है, आपको वही करना चाहिए जो आपके लिए सही है, अगली स्टोरी, एक राजा की आँखो में जलन हो रही थी, किसी तरह का इंफेक्शन हो गया था, डॉक्टर से चेक करवाया तो पता लगा कि एक ऐसा इंफेक्शन हो गया है, जिसमें आप हरे कलर के अलावा कोई भी कलर देखोगे पास सब कुछ, और ऐसा करने में बहुत पैसा भी ख़ज हो रहा था, पूरा गाउ हरा करना था, एक इंटेलिजन्ट इंसान वहाँ से निकल रहा था, देखा कि यार, ये सब कुछ हरा क्यों है, तो किसे से पुचा कि हरा क्यों है, तो कहा कि एक राजा है, उनको कोई इंफ करते हैं, इसलिए अगली कहानी भी इसी के उपर है कि एक बड़ एक जादूगर था, वो कोई भी लॉक खोल सकता था, कोई भी तालावतार को मोड़ करके खोल सकता था, एक होसियर इंसान ने इस जादूगर को चैलेंज दिया, कि इस जेल में जाओ, और अब लॉक को खोल कर दिखाओ, उसने बहुत ट्राय करा, लेकिन वो खोल नी पाया, उसने हार बांद ली, और से इनसान कहता है कि तो ने बहुत ताले खोले हो गए, लेकिन ये नी खोल पाया, पता है क्यों, क्योंकि ये अल्लॉक था, इसको मैंने लॉक करा ही नी था, कई बार जो नहीं है, वो भी हम solve करने लग जाता है, यानि कि भी वजह सोचने लग जाता है, अगली story, ये आखरी story बड़ी interesting है, एक राजियो में हर 5 साल में एक नया राजा बनाया जाता है, और 5 साल complete होने के बाद में उस राजा को एक ऐसे जंगल में भेज देते हैं, जहांपर जंगली जानव होता है, और वो जानवर ही खा लेते हैं उस राजा को, एक राजा के 5 साल complete होए, उसको जंगल में भेज दिया गया, और अब आया चालाक राजा, जब ये चालाक इंसान राजा बन जाता है, तब वो लोगों से पूछता है, कि 5 साल complete होने के बाद में आप ऐसा कौन सा जंगल है, जहां पर भेज देते हो, वो राजा अपने लोगों के साथ में उस जंगल में जाता है, देखता है कि वो काफी घना जंगल है, वहाँ पर काफी राजाओं की बाडिस भी पड़ी है, राजा सोचता है कि 5 साल के बाद में मेरा भी ये हलोने वाला है, उसने दिमा होने से पहले जंगल का नाम और निशान मिटा लिया ये सब करते करते राजा ना पैसे भी बहुत जबा सेव कर लिया अपने लिए पांच साल जैसे ही कंप्लीट हुए राजा बोलता है कि मुझे भेजदो जहांपर आप भेजदे हो हर बरे राजा को बोट में बैठाय जाता है क्योंकि जंगल का रास्ता नदी से आता है तो बोट में बैठने से पहले वह काफी खुश होता है लोग पूछते हैं कि आप इतने खुश क्यों तो वो बोला कि हर राजा आता है पांच साल राज करता है मस्त रहता है राज करने में और 5 साल बाद जंगल में जाता है मैंने 5 साल के वल राज नी करा मैंने कड़ी मेहनत से गने जंगल को शेहर बना दिया मैंने 5 साल यहां कम्प्लीट हो जोके अब मैं जिन्दगी बर वहां राज करूगा जहां जा रहा हूँ क्योंकि राजा ने सेविंग भी कर रही थी तो वहां पैसा लेकर वहां चला जाता है और इस नहे जगह में उसकी इजद भी हो दिया क्योंकि करीबों को बहुत घर भी दिया होते है आप आज मेहनत करो कल की बविश्यों के लिए अब तक के लिए सिर्फ इता है गाईस अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी है ना तो कमेंट करके जरूर जाना और अगर आपको पता नहीं चल रहा कि कमेंट में क्या लिखे यार तो सिर्फ कमेंट में येस लिख देना कि येस इस वीडियो की वज़े से मेरी लाइफ में थोड़ा सा बदलाव आया है आपकी कमेंट्स देकर मेरा होसला बढ़ जाता है अगली वीडियो को और अच्छी बनाने के लिए तो येस कमेंट करके ज़रूर जाना मिलते हम अगली वीडियो में विश यू आल दे वरी बेश्ट मैं शकील कुल मित्र से आपके सपनों को सपोर्ट करता हूँ